तो हेलो फ्रेंड्स यहां से अभी हम लोग जा रहे हैं भूसी डेम तो आप लोग हमारे साथ बुलोग में बने रहे हैं बहुत ही मज़ा आने वाला है बहुत ही भीड है तो चलिए चलते हैं भूसी डेम तो यार देख सकते हों हम लोग जा रहे हैं अभी भूसी डेम देख सकते हों कितना भीड़ और कितना खूबसूरत नजा रहा है बहुत ती खूबसूरत लग रहा है तो फ्रेंड्स आपको बता दू भूषी डेम पुने से 6 km की दूरी पर लोनावला में है जो की बहुत ही खूबसूरत है और यह मौनसुन के मौसμ में बहुत ही खूबसूरत लगता है तो फ्रेंड्स देख सकते कितने सारे लोग आये हैं और इंजोई कर रहे हैं वाकर इमें फ्रेंड्स इअब बहुत ही खूंसरा जगा है सब लोग बहुत ही इंजॉई कर रहे है कि थांस स Toby कितना है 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 कि similar है uh कि यह सब्ечक्राइब कर्पार नदी अफॉल है तो फ्रेंड्स अगर आप लोग भी लोनावला आना चाहते हैं तो मौनसुन में ही आएगा बहुत तभी ऐसा खूबसूरत नजारा देखने को मिलेगा तो फ्रेंड्स अभी हम लोग जा रहे हैं यहां से थोड़ी दूर पर है एक बहुत ही खूबसूरत वाटरफॉल जिसका नाम है टाइगर वाटरफॉल तो चलिए आपको दिखाते हैं बहुत ही खूबसूरत है तो चलिए चलते हैं टाइगर वाटरफॉल आने के लिए आपको भूसी डेम से उपर की तरफ आना होगा फ्रेंड्स मैं भी यहाँ पहली बार आया हूँ वाक़े में बहुत ही खूपसुरत जगा या और यहाँ देख सकते हैं छोटा सा वाटरफॉल कितना खूपसुरत लग रहा है और इधर से डेम में जा रहा है भूसी डेम में है वाक़े में बहुत ही खूपसुरत नजारा हूए या और प्रेंड्स हकते हुआ है टाईगर वाटरफॉल अभी हम लोग वही जार रहा है उस पहाड़ी के एपर देख सकते हो कितना बड़ा है तो प्रेंड्स हम लोग पहुंच गए टाईगर वाटरwent चूपसुरत लग र यहाँ इंजोई करने के लिए तो फ्रेंड्स अभी बरसात का मौसा में और यहाँ चाहड़ना बहुत ही ज्यादा मुस्किल है तो गाइस आपको यहाँ जगा कैसा लगा कमेंड में जरूर बतेएगा और बहुत ज्यादा बारिस हो रहा था इसलिए और उपर नहीं जा पाए और यहीं से हम लोग वापस अभी जा रहे हैं और यहाँ देख सकते हैं बूसीडम में कितना भीड है सब लोग इंजोई कर रहे हैं तो फ्रेंड्स हम लोग नीचे आ गए और अभी जा रहे हैं वापस घर बहुत ही मज़ा आया बहुत ही ज्यादा इंजोई किये आपको हमारा आज का ब्लोग कैसा लगा प्लीज कमेंड में जरूर बताएगा अभी के लिए इतना ही जिए नेक्स्ट ब्लोग में तब तक के यह बाई